चलिए प्रधानमंदीर नरेंद्र मोदी जी कुछ कह रहे हैं सुनिए आपको बतादे कि अब भाजपा ने अपना घोशना पत्र जारी कर दिया है और इसी बीच प्रधानमंदीर नरेंद्र मोदी भी कुछ कहने वाले हैं लिकिन आपको एक बार फिर से बता दे कि कहीं तमाम बड़े वादों को जनता की समक्ष रखा गया है आपको कहीं सारे वादे बताइएंगे के हम वाद तरह से रोखने का वादा को wire ago momentos करने की जरुद्वत नों पड़े मैं आज इस इतने बड़े मीडिया का समूह है तो आपका भी और देशवासियों का गत पांच वर्ष में जो सहयोग मिला समर्थन मिला और ये जन सहयोग का ही कारण है कि हम इस कार्य को सफलता पुर्वक कर पाए और इसके लिए मैं देशवासियों का आप सब का रज़य से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ आमान नरिटे ये स्वाभाविक हैं कि चुनाव के पहले हर राजने तिक दल अपनी मतनी बात लेकर क्या आती है लेकिन राजनाजी के नेत्रुत्व में हमारे अद्धिक जी ने जो कमेटी बनाई थी उसने पिछले दो-तीन महेने लगातार महनत की और एक प्रकार से जन के मन की बात उनकी आशा, आपेक्षा, आकांख्षाओं को सुनना, समझना और एक डॉक्युमेंट में भले सब कुछ ना आ जाएं लेकिन उसकी मुल्वज बातों को पकड़ करके आगे चलने का, ये जो महनत की एस्टीम ने मैं इस्टीम को रदय से बहुत बहुत बदाई देता हूँ शायद हिंदुस्तान में पहली बार इतनी बड़ी मात्रा में सरकार किन बातों को लेकर के आगे काम करे जनता को इतनी बड़ी मात्रा में विचार मिमस हुआ है ये हिंदुस्तान के इतिहास में पहली बार हुआ है और ये लोग तंत्र का ट्रू स्पिरिट है और उसको हमने आगे बढ़ाने का प्रयास किया है आपने देखा होगा कि मैनिफेस्टों में तीन प्रमुब बातों का उले किया गया है और उसी के आज़ पास हमारा पूरा ये डॉक्यमेंट तयार हुआ है राष्टबाद ये हमारी प्रेरणा है अन्तियोदय ये हमारा दर्शन है और सूसासन ये हमारा मंत्र है इस पूरी रचना जो है उसमें एक आम तोर पर ये मैनिफेस्टों दोहजार चोबिस के लिए है लेकिन देश की जनता हमारा हिसाब जंग से मांग सके इसलिए पहली बार हमने साहस किया है कि इंटरिम भी हमारा हिसाब लिया जाए और वो है दोहजार बाइस आजहादी के 75 साल होंगे तब तक हमने देश के महपुर्शों ने जिन सपनों को लेकर के आजहादी का जंग किया था आजहादी के लिए बलिदान दिये थे जब आजहादी के 75 साल होंगे तब हम उनके सपनों का भारत समर्पित करने के दिशा में कुछ एहम काम कर ले पूरा कर ले इस उद्दे से 75 वर्श, 75 लक्ष यह हमने ताय किये हैं 75 निश्चित कदम हमने ताय किये हैं यह अपने आप में time bound, well defined शायद ही कोई गोष्णा पत्र में या संकल्प पत्र में आप पहली बार देख पाते होंगे उसी साथ साथ हम कभी manifesto को लेकर कर आए है तो साफ है हमारे मन में one mission, one direction हम देश को सम्रुद बनाने के लिए सामान्य मानवी के ससक्ति करण को ले करके जन भागी दारी को बढ़ाते हुए लोग तांत्रिक मुल्यों को महत्माई देते हुए और सरकार की सबसे बड़ी कसोटी ये नहीं होती है कि आपने क्या किया सरकार के सबसे बड़ी कसोटी है लास माईल डिलिवरी की और इसलिए वन मिशन वन डारेक्शन ले करके हम आगे बढ़ना का हमारा निर्दारित मंत्र है उसी प्रकार से हमारे सबाज में विविदता है भाषा की विविदता है जीवन सर की भी विविदता है शिक्षा में भी विविदता है जीवन सैली में भी विशेशता है और इसलिए एक ही डंडे से सब को हांका नहीं जा सकता और इसलिये विकास को हमने मल्टी लेयर बनाने के दिशा में, इसमें हमने समाहिद करने की पूरी कोशिश की है गां हो, शहर हो अगड़ा हो, पिछरा हो, दलीथ हो पिडीत हो, बिडीत हो, सोसीत हो बंचीत हो, आदिवासी हो बुरुश हो, महिला हो हो नवजवान हो senior citizen हो हर एक को एक प्रकार से multi-layer हमने इसकी सबको address करने की कोशिश किये दूसरा हमने प्रयास किया है multi-dimensional जैसी जहाँ आवश्यक्ता उस प्रकार से हम आगे बढ़ना चाहते हैं एक ही खांचे में एक ही सांचे में एक ही धांचे में चीजों को समाहित करके हम परणाम नहीं ला सकते हैं राजनीती चल सकती है लेकिन देशनीती चलाने के लिए देश को आगे बढ़ाने के लिए हमने multi-dimensional level पर काम करना होता है उसको हमने इसमें लेने का पुरा प्रयास किया है अब जैसे उदहान के लिए आने वाले दिनों में भारत के सामने हैं जो कुछ कठिनाईया नजर आ रही है जैसे पानी खास करके मैं आज जब तमिल नाड़ू की गैराई में जाता हूं तो ध्यान में आता है कि आने वाले दिन कितने संकट वाले जा सकते हैं राजस्तान गुजराज जैसे प्रदेश सदियों से पानी के अभाव में जीए हैं उनने अपने रास्ते खोजे हैं लेकिन आज भी देश के कई प्रदेश हैं उनके लिए भारत सरकार ने गंबीरता से सोच करके समस्याओं का समधान करना होगा और एक लंभी योजरा से करना होगा और इसलिए हमने सोचा है कि देश में पहली बार जल की बात करता हूँ तो जल भी पी लेता हूँ हम एक अलग जल शक्ति मंत्राले बनाएंगे हमने इस बजेट में मचवारों के लिए और कोस्टल इरिया ही में ही मचवारे भाई बैन ऐसा नहीं है हमारे देश की नदी तड़की संस्कृति में मचवारे एक बहुत बड़ी एकनोमिकल एक्टिविटी का माध्यम रहे हैं और इसलिए हमने इस बजेट में मचवारों के लिए एक अलग मंत्राले की बात माता और बहनों को पानी की दिक्कत से मुक्त करके नल से जल कैसे पहुचाए इस पर हम काम करना चाहते हैं हम पानी के समझ में एक special task force एक mission mode में रचना करके उसका हम एक बहुत बड़ा बल दे करके काम करना चाहते हैं और खास करके मैं तो तमिल्लाडू के लोगों से मिला था ये विचान हमारे मन में कई छोटे-छोटे इलाकों से दूर-सुदूर लोगों ने हमें जो मन की बात भेजी इस में आया है और उसको लेकर के हमने इसका माहत्मा समझा है और उसको हम आगे ले जाना चाहते हैं हम लोगों ने 2014 से 2019 हमारे सारे कामों को देखेंगे यह बत है है कि कोई भी सरकार होती है बहुत लोगों को बुरा लगता है क्योंकि उससे कुछ लोगों के जो मूल एजेंडा है उसको तकलीफ होती है लेकिन यह सही है कि गई बती हुई सरकार और हमारी सरकार का मुल्यांकन तथ्थों के आधार पर होना चाहिए और 2014 से 2019 अगर एक शब्द में कहना है तो हमारे सभी कारियों के दचना के मूल में सामान्य मानवी की जो आवशक्ता है उसको एड्रेस करें बल दिया लेकिन देश जिस उमंग और उत्सा के साथ सपनों के साथ चल पड़ा है जो काम 50, 55, 60 के कालखन में होना चाहिए था वो मुझे 2014 से 2019 के बीच में करना पड़ा है लेकिन उसके अनुफव के आधार पर उस सफलता के आधार पर इस बार हमने पहले आवश्यक्ताओं को ध्यान में रख करके शासन चलाया अब सामान्य मानवी की आकांख्षाओं को ले करके हम क्या कर सकते हैं उसको गोशना पत्र में ले के आए आवश्यक्ताओं की पूरती अपने आप नहीं नहीं आकांख्षाई जगाती है अपने देखा होगा हमने एक हिंदुस्तान का पूरा मैपिंग किया सब दिस्टिक का और देश में करीब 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 डेट सो डिस्टिक ऐसे निकाले कि जहां मिनीमम कुछ चीजों पर और बल देने की आवश्यक्ता है हमने एस्पिरेशनल डिस्टिक एक स्ट्रेटेजी वरकवट की हमने उसको काम किया हमने तय किया कि पस्चिम भारत और पुर्वी भारत दोनों बराबरी कैसे करें पुर्वी भारत को बल कैसे दे और उसमें हम काफी कुछ आवश्यक्ताओं को एड्रेस कर पाए हैं अब आकांग्षाओं को एड्रेस करने के जिशा में हम आगे बढ़ना चाहते हैं तो एक समगरत है भारत के विकास को लेकर के हम आगे बढ़ने के लिए चल जाएं एक और हमने विश्य लिया है आज़ादी का अंदोलन देश में सेंकडो साल की गुलामी के दर्म्यान कोई वर्ष ऐसा नहीं रहा है हिंदुस्तान का कोई ने कोई कोना आज़ादी के लिए लड़ाई लड़ता रहा है सेंकड़ों सालों तक हर वर्ष कहीं न कहीं बलिदानियों की परंपरा रही है लेकिन आजादी को जब महत्मा गांदी ने जनांदोलन बना दिया तो उसने बहुत बड़ी ताकत पाई जैसे आजादी पाने में जनांदोलन एक बहुत बड़ा स्वसक्त माध्यम बना करता है तो आजादी के लिए कोई सफाई करता है तो आजादी के लिए कोई सिख्षत के नाम काम करता है आजादी के लिए कोई खादी के कपड़े पहनता है गांदी जी ने उसको बहुत बड़ा एक व्यापक रूप दे दिया था भारत को भी विकास के लिए विकास को जनांदोलन बनाना है और एक सफल प्रयोग आप देख सकते हैं स्वच्छता हमारे देश में पहले हम गंदगी की चर्चा करते थे गंदगी के बिशे में हर बार खबरे भी आते थी बाते भी आते थे सब होता था लेकिन पिछले पांच साल में स्वच्छता की चर्चा हो रही है इसका मतलब यह रही है गंदगी खतम हो गई थी लेकिन स्वच्छता की चर्चा करते करते हमने गंदगी को एड्रेस किया यहने positive thinking को बढ़ाते बढ़ाते negativity को खबम किया और इसमें मुझे देश के सभी media house की मदद मिली मैं आज उनका अभार व्यक्त करना चाहता हूं देश की युवा पीड़ी की मदद मिली और वो जनांदोलन बन गया स्वच्छता के लिए कोई सरकार अपने खाते में सफलता का दावा नहीं कर सकती है जनांदोलन बना जब जनांदोलन बनता है तो कितनी बड़ी सफलता मिलती है और इसलिए हम विकास को जनांदोलन बनाने की दिशा में केंद्रस्त विचा लेकर के चलना चाहते हैं ये भी सह कि दिल्ली के air condition में बैटे विये लोग गरीबी को परास्त नहीं नहीं कर सकते हैं हम लोग भी air condition कमरों में बैठते हैं इसलिए मैं कोई किसी और के लिए नहीं कह रहा हूं गरीबी गरीबी को परास्त कर सकता है ये हमारा मंत्र है और इसलिए empowerment of power अब जब हम गरीब को घर देते हैं, तो उसकी आवश्यक्ता पुरी होती है, नए एस्पिरिशन जगते हैं, और वो उसके लिए सोचता है, अब घर मिला है, तो कर्टेन के लिए थोड़े पैसे बचाओ, वो सोचता है महवान आएंगे, तो दो चेहर के लिए पैसे बचाओ, उसके उसका दिमाँ बदलना सुरू हो जाता है, चीजे मैं छोटी बता रहा हूँ, लेकि मैं धर्टी का इंसान हूँ, इसलिए बदलाओं को बड़ी बारी की से देख पाता हूँ, और इसलिए, एंपावर्मेंट आप सिटीजन और पर्टिकुलरली एंपावर्मेंट आप पूर, इसके लिए हमने बल दिया हैं, दूसरा, हमारे देश में एक सोच बनाई दी गई, कि पही जनता को कुछ भी दो कम पड़ता है जनता को कुछ भी दो कम पड़ता है ये मैं समझता हूँ कि देशवासियों का अपमान है हमारा देश ऐसा नहीं है जी एक बार लाल के लिए से मैंने कहा था कि जो संभव हो अपनी गैस सबसीडी क्यों नहीं छोड़ते हैं और मेरा देश गर्व के साथ कह सकता है सवा करोड से ज्यादा परिवारों ने गैस सबसीडी छोड़ते हैं हमने रेल्वे के रिजर्वेशन के फॉर्म में लिखा था कि आप सीनियर सिटीजन है आप रेल्वे यात्रा में कुछ भी पाने के हगदार है सबसीडी पाने के हगदार है लेकिन अगर आपके आर्थिक सिटी ऐसी है कि जरूरत नहीं है तो आप इसको छोड़ सके तो अच्छा होगा छोटना सावाइक के उस रिजर्वेशन फॉर्म में लिखा है आप हैरान हो जाएंगे मेरे देश के 50 लाग से जादा सिनियर सिटीजन ने सबसीडी लेने से मना कर दिया और पूरी टिकर से ट्राविलिंग किया देश के अंदर ये जो ताकत हैं हम उसको एड्रेस करना चाहते हैं हम इसको बंग देना चाहते हम नागर के यह जो सब क्योंकि हमीध देश बनाना चाहते नहीं हिंदुस्तान की 130 करोड लोग भी देश को बड़ा बनाना च और इसलीए हमने हमारी सारी योजनाओं में राज नागरीकों की शक्ति है उस्सक्ति को हमारे विकासका आधार मानने का इस पत्र में हमारे कारकमों की रचनाथ के केंद़र में दिखेगा हमारे देश में ब्रस्टाचार की चर्चा बहुत हुई है शासकी विवस्ता में ब्रस्टाचार को कंट्रोल करने में हमने बहुत सबलता पाई है गुड गवनन्स इजी गवनन्स ट्रांस्परेंट गवनन्स एकाउंटेबल गवनन्स रिस्पॉंसिबल गवनन्स इन सारी बातों को बल देते हुए शासन विवस्ता में हमने कई रिफॉर्म्स किये हैं हमने कई अधिकार बहुत नीचे तक हमने दे दिये हैं ताकि अकाउंटीबिलिटी बढ रही है लेकिन टेक्नोलोजी ने बहुत बड़ी मदद की है टांसपरंसी में जाए जंदन आधार मोबाइल वारा हमारा जैम योजना हो या या यी मार्केटिंग का हमारा प्रयास हो बहुत बड़ा सफलता मिली है इस चीजों को हम नीचे तक परकॉलेट करना चाहते हैं और किसान के लिए पैंशन की बात हो खेत मजदूर के लिए पैंशन इस एक बहुत बड़े कदम की और हम आगे बढ़ रहे हैं ताकि वह एक एशोड जिन्दिगी जीने के लिए अपने परिवार के साथ काम करने के लिए सफलता से आगे बढ़ेगा ऐसे अनेक विशों की चर् सबीक शेत्रों में जब हम बात कर रहें तब यह हमारा संकल्प पत्र इश्य शासन पत्र भी है, यह हमारा संकल्प पत्र राष्ट की सुरुः। का पत्र भी है यह हमारा संकल पपत्र राष्ट कि समरुद्दी का भी पत्र है इन सारी बातों के साथ आपको याद होगा हम नब्बे के दसक में है बार बार सुनते दिए कीश्वी सदी आ रही है 21 सदी आ रही हैं लेकिन देश को उसके लिए तयार करने में हमने मोका गवा दिया 21 सदी एक नारा बन गया चुनाव में बोला जाता था चर्चा होती थी 21 सदी में तो हम दो दो सकतों पार करने के पहुंच गये हैं 2022 आजादी के 75 साल है और कुछ ऐसे एतिहासिक पल होते हैं जो प्रेणा के लिए बहुत बड़ी ताकत रखते हैं अगर गांदी 150 तो अपने आपने स्वच्छता के लिए प्रेणा का कारन बन सकते हैं आजादी के 75 साल प्रेणा का कारन बन सकते हैं अब हम सुनते हैं कि 21 सदी एशिया की सदी है अगर 21 सदी एशिया की सदी है तो भारत उसको लीड करें या न करें करना चाहिए कि नहीं कर चाहिए कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं हमारा संकल्प पत्र है हम संकल्प के साथ चलते हैं कि जब हिंदुस्तान की आजादी के 100 साल होगे 2047 आजादी के 100 साल हो तब देश डेवलपिंग कंट्री से डेवलप कंट्री क्यूंचाई को कैसे पार करें और ऐसी बहुत सी बाते हैं बहुत सी बाते कह सकते हैं लेकिन मैं 2047 के और नहीं ले जा रहा हूं आपको लेकिन 2047 का जो मजबूत फाउंडेशन है 2019 से 24 में रखना होगा 2019 के 24 के मजबूत फाउंडेशन के आदार पर ही 2047 आजादी के 100 साल देश और वो हिंदुस्तान के हर नागरी का सपना बने एक मास मूमेंट बने हमें देश को वहाँ ले जाना है और एक बार ये हम विजाज पैदा कर देते हैं हमने गोशना पत्र में संकल्प पत्र में इस बात का इशारा किया है विस्तार नहीं किया है लेकिन हमने जो विस्तार किया है वो इन 5 सालों के लिए किया है और उसमें हमने 2022 आजाजी के 25 साल को देश के सामने हमने अपने आपको कटगरे में खड़े करकर के अकाउंटिबिलिटी के लिए प्रसुत किया है यह अपने आपने बहुत बड़ा बहुत बड़ा हमारा निर्णे है और हमने किया है देश ब्रस्ताचार को सहने को तयार नहीं है कानून नियमों की विवस्ताएं हो हमारा एप्रोच हो और हम इमानदारी को बल देते हुए इमानदारी की प्रतिष्टा को बढ़ाते हुए ब्रस्टाचार से मुक्ति के दिशा में जाना चाहते हैं हमने देखा होगा कि 19 स्वी सतावदी में हमारे देश में जो सामाजिक बुराईयां आई थी बहुत बड़ी मात्रा में बुराईयों ने समाज को जगड लिया था उस समय के नेत्रुत्व ने एक तरव आजादी का जंग चल रहा था लेकिन 19 स्वी सतावदी में जादातर सामाजिक सुधार के अभियान हुए बड़ी हिम्बत के साथ हमारे देश के अनेग महपुरुष निकले और उन्होंने किया आज समय की मांग है कि हमारी खास करके राजनीतिक व्यवस्ता में शासक्य व्यवस्ता में जो बुराईयां घर कर गई है उन्नीश्वी सतावदी में सामाजिक बुराईयों के खिलाब जिस प्रकार से एक जन चेतरा का आंदोलन चला आने वाले दिनों में इन एक निश्टित फ्रेमबर की व्यवस्ताओं के भीतर इस प्रकार की जो बुराईयां गुज गई हैं उसके खिराब कदम भी ले रहे ह हैं निर्णे भी करने हैं लेकिन जन सामान्य का दबाव भी बढ़ाना है एक जनांदोलन भी करना है सुधार के संकल्प की और जाना है और उस दिशा में भी एक सकारत्मक विचारों को ले करके हम देश को आगे ले जाने की दिश्टित से प्रयास करते हैं गाउं गरी किसा हमारे इसकेंद्र में हैं देस के नवजवान के यह आने वाले 5 साल में 2047 का भविश्चतायकरने वाले है और इसलिए देश के नवजवानों को उस प्रकार से परवरिश हो देश के नवजवानों के लिए उस प्रकार के अवसार जिसमें हम कहें 100 il lac craम 2023 का इंवेस्ट्म ले करके हम चल रहे हैं जो पूरी व्यवस्ता को आर्फिक आधार को एक नई ताकत देगे और एक ऐसा परिवेश जो हिंदुस्तान इस पांच साल में ऐसे स्रिती में ला देना है ताकि वो 2047 की आकांग्षाओं को अपना सपना बना ले और सपना बना करके हम उस दिशा में स अंच्छाओं को पूर्ण करने का सपना ले करके हम आगे बढ़ रहे हैं मैं फिर एक बार इस संकल्पपत्र की रचणा में जिस स्रीम ने काम किया है उनका अभिनदन करता हूं मैं बारी की में छोटे-छोटे प्रोग्राम की रचणा में नहीं गया हूं एक मूल कह राष् हुए मेरी वाणी को विराम देता हूं धन्यवाद दिशा में काम किया है और आगे भी इसी दिशा में नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार काम करेगी और साथी वन प्राथमिक्ता पर रखते हुए उन्होंने कहा है कि नल से जल पहुचाया जाएगा एक पानी हमारे देश की बहुत बड़ी समस्या है उसको दूर करने का हर प्रयास किया जाएगा राश्टबाद हमारी प्रेडना है साथी उन्होंने कहा कि संकल पत्र आशाओं और आकान शाओं का संकलन है वन मिशन वन डिरेक्शन के साथ आगे बढ़ रहे हैं साथी नरेंद्र मोदी जी ने कहा कि नई बुराईयों के खिलाफ नीती बनाना है साथी कहा कि गाउं गरीब किसान हमारे केंद्र में है और उनके लिए हर उचित काम हमारी सरकार में किये जाएंगे देश के नौजवान भविश्य तै करेंगे नौजवानों के लिए कहा कि हमारे देश के नौजवान भविश्य तै करेंगे और साथी कहा कि गरीबों को सशक्त बनाने के दिशा में हम काम करते आए हैं और आगे भी हमारी सरकार इसी दिशा में काम करती रहेगी आपको बता दे बीजेपी का घोशना पत्र आखिरकार जारी हो चुका है जिसमें कई बड़े वादे जनता के समक्ष रखे गए हैं इस एक राम मंदिर का मुदद़ जो बहत एहम बाना जारा था और इस पर सबकी निगाहे टिकी था कि इस बार घोशना पत्र में क्या कुछ क़ह का जाएगा उसके लिए तो राम मंदिर के लिए इस घोशना पत्र में ये कहा गया है कि इसके निर्माण के लिए हर संभव कोशिश भाजपा सरकार में की जाएगी और साथ ही राश्चवात के मुद्दे के लिए कहा कि इसके प्रती पूरी प्रती बदिता दिखाई जाएगी अवैद घुसपैट को पूरी तरह से रोपने का वादा इस घोशना पत्र में भाजपा सरकार ने जनता के समक्ष कर दिया है और साथ ही पांच किलोमीटर के बीतर बैंक सुविदा देने की कोशिश भी की जाएगी साथी राष्टे व्यपार आयोग का गठन भी किया जाएगा इस घोशना पत्र में वादा किया गया है हर परिवार को पक्के मकान की सुविदा दी जाएगी और देश के सभी घरों में बिजली सहित शौचाले की सुविदा भी मुहिया करवाई जाएगी नेशनल हाईवे की लंबाई दोगुनी करने का भी वादा इस घोशना पत्र में किया गया है तीन तलाग पर एहम फैसला आपको बता दे कि तीन तलाग पर कानून बनाने का वादा इस घोशना पत्र में और साथी आर्टिकल 370 और 35 को हटाने की भी पूरी कोशिश की जाएगी ये वादा इस घोशना पत्र में भाजपा सरकार ने कर दिया है